दोस्तों ये वीडियो नहीं देखा तो क्या देखा, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज मैं आपको पूरी स्लैब का जो डिटेल, जो Site Engineer को दिक्कत आती है साइट पे जाके कि कैसे हम जो स्लैब का स्टील होता है वो प्रोवाइड करवाते हैं। आज फुल ड्राइंग रीडिंग में अभी जो ये वीडियो हमारी रहेगी वो किस पे रहेगी, आपको मैं फुल ड्राइंग रीडिंग बताऊंगा कि कैसे हम स्लैब का ड्राइंग रीड करते हैं, क्या क्या चीज़ें देखनी होती है और एल बाई फोर क्या है, एल बाई फाइव क्या है, मेन बार कैसे डलेगा, बेंट ऑफ बार कैसे डलेगा, ये देखेंगे हम ड्राइंग पे। और जो शाम की वीडियो आपकी होगी वो होगी प्रैक्टिकली, मतलब जो हमने ड्राइंग पे अभी सुबह में देखा होगा वो हम जाके एग्जीक्यूट करेंगे साइट पे कि साइट पे कैसे सरिया प्रोवाइड किया जा रहा है। मैं बोल तो रहा हूँ कहाँ एल बाई फोर आएगा, कहाँ एल बाई फाइव आएगा, बेंटअप कैसे टूटेगा, वो सब चीज़ें मैं अभी ड्राइंग के अकॉर्डिंग आपको बता दूंगा। आपने पूरी वीडियो देख ली जब एक बार, आपको दिमाग में रहेगा कि ड्राइंग क्या है। फिर जब मैं साइट पर जाऊँगा, साइट पे आपको दिखाऊंगा कि कैसे बेंटअप मतलब मेन बार डाला जा रहा है, बेंटअप बार डाला जा रहा है। ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आएगी साइट पे आपको जाके एज ए फ्रेशर जब आपने ये नहीं देखा होगा। तो सामने जैसे आप देख रहे हो मेन बार कहाँ जा रहा है, मेन बार एक नीचे से जाता है, एक बीम के ऊपर से जाता है। ये नीचे ऊपर वाला फंडा अभी समझ नहीं आएगा आपको, पहले ड्राइंग देख लो, उसके बाद जब हम अगली जो इवनिंग में वीडियो आएगी उसमें हम प्रैक्टिकली प्रॉपर वे से करेंगे। तो उससे पहले जाके प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो। ऐसी प्रैक्टिकल नॉलेज वाली वीडियो आपको किसी चैनल पे नहीं मिलेंगी, सिर्फ मिलेंगी Civil Site Visit पे। तो अभी स्टार्ट करते हैं हम, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो अभी ड्राइंग रीडिंग का मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ, कंप्लीट वीडियो देखना, लंबी वीडियो होगी थोड़ी, लेकिन उसमें फुल डिटेल आपको मैं देने वाला हूँ। तो ये जो ड्राइंग जो आपने स्लैब का देखा ये उसी की ड्राइंग है, इसमें मैं सब मेंशन करूंगा आपको और ड्राइंग के हेल्प से आपको one way two way slab भी बता दूंगा कि कैसे हम सरिया उसका प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहले देखो ये ऐसा आपका प्लान रहता है पूरा, I hope आपको दिख रहा हो, प्लान थोड़ा छोटा है तो इसलिए दिक्कत हो गई देखने में थोड़ी। तो ये आपका ऐसे प्लान रहेगा पूरा, जिसमें इसमें मैंशन किया है 125 mm की थिक स्लैब हमारी आएगी और ये इधर सब चीज़ है, मतलब पूरी स्लैब का स्टील डिटेल यहाँ लिखा है और यहाँ पे उसको उसने बताया हुआ है ये। तो इधर से हम पूरा पढ़ेंगे इसको क्या है। तो ये जो आप सामने देख रहे हो इसको मैं फोकस कर लेता हूँ थोड़ा, ये चलो देखना, इधर लिखा है ए बी सी डी, इसी पे हमारा सब डिपेंड होने वाला है। पहले आपको मैं दिखा देता हूँ ए बी सी डी क्या है। ये जो यहाँ पे ए है, ये बी है, ये सी है, ये बी है, ए है, ये है क्या? ये है हमारे main bar, extra bar, crank bar, उसको सबको उसने मेंशन किया है। और ये शेड्यूल कहाँ देखा जाता है, हमारे कहाँ दिखाया होता है, देखो एक सेक्शन में उसने दिखा दिया होगा कि कैसे आपको ए बी सी प्रोवाइड करना है, पूरी स्लैब में ऐसे ही होगा और जहाँ नहीं होगा उधर उसने मेंशन कर दिया होगा। ये हमारा वन वे स्लैब के हिसाब से है। देखो एक तरफ क्रैंक टूट रहा है पूरे में, और इधर हमारा क्या है, Two way slab है। अभी हम पहले ये शेड्यूल देख लेते हैं, ए बी सी डी क्या है, फिर उसके बाद हम ड्राइंग पे फिर से आएंगे। मैंने जैसे कहा था लंबी वीडियो होगी तो कंप्लीट वीडियो आपको देखनी है इसको समझने के लिए। तो इधर आ जाइए, ये इधर देखो, ए उसने लिखा है, ए हमारा है 10 डाया का 135 सेंटर टू सेंटर हमारा बार पड़ेगा, मेन बार है। Alternate bent up, alternate bent up आपको पता, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि क्यों हम अल्टरनेट बेंटअप प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि हम डायरेक्ट बेंटअप भी प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन इंडिया में क्या किया जाता है, अल्टरनेट किया जाता है कि थोड़ा सरिया कम लगे, कॉस्ट थोड़ी डिक्रीज हो, इसलिए अल्टरनेट बेंटअप किया जाता है। और जो बी है, ए हमें क्लियर हो गया, ए क्या है, फिर बी जो है वो है 8 डाया का 150 के सेंटर पे डिस्ट्रीब्यूशन बार, मेन बार हमें, मेन बार का पता चल गया, ये आ गया हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार, ठीक है। सी क्या है हमारा, सी है 10 डाया का 270 के centre to centre extra top, top bar आएगा, ये कहाँ प्रोवाइड करेंगे मैं बताऊंगा। डी हमारा फिर है 10 डाया का 125 centre to centre alternate bent up. E हमारा 10 डाया का 250 centre to centre extra top. F हमारा है 8 डाया का 125 centre to centre alternate bent up. G है हमारा 8 डाया का 125 सेंटर टू सेंटर चिपिया। और फिर एच है दस, 10 डाया का 90 centre to centre alternate bar. ये क्यों अलग अलग लिखा है, मतलब कई जगह 100 का सेंटर है, ए वो भी अल्टरनेट बेंट अप बार है, एच भी अल्टरनेट बेंट अप बार है, ये क्यों अलग अलग है? अलग अलग इसलिए है क्योंकि कई जगह जो स्लैब रहेगी हमारी, अगर हम देखें यहाँ, क्योंकि लोड अल-, अलग अलग हर जगह आने वाला है, स्पैन अलग अलग जगह है, तो यहाँ हमारा अलग डिटेल रहेगी, यहाँ हमारी अलग डिटेल रहेगी, यहाँ हमारी अलग डिटेल रहेगी। तो इसीलिए क्या किया है, सब कुछ उन्होंने आगे लिख दिया। और इधर हमें मेंशन किया होता है जो 150 एम एम आपकी संक स्लैब डीप आएगी, चालीस, चार सौ पचास डीप संक आएगी। इसको पूरा वीडियो देख लेना, फिर आपको प्रैक्टिकली जो मैं शाम को वीडियो आपको दिखाऊंगा उसमें आपको समझ आएगा। अभी पहले हम वन वे की बात करेंगे, तो इसमें मैं थोड़ा और फोकस करता हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या है हमारा, ए जो हमने देखा था ए, ठीक है, वो हमारा मेन बार था, ये आ गया ए, सॉरी ये आ गया ए, 10 डाया का 135 सेंटर। तो इसमें इसने दिखा दिया है जो ये जाएगा आपका ए, ये देखो ये जा रहा है ए बार, और एसी में आपको इसने अल्टरनेट बेंटअप दिखाया, मतलब एक बार आपका एस सीधा जाएगा, दूसरा अल्टरनेट बेंटअप जाता है हमारा। ये जब प्रैक्टिस क्या की जाती है, ये जब साइड पे प्रोवाइड किया जाता है, इधर मैं बता देता हूँ आपको, एक जो मेन बार होता है इसमें स्पेसिंग हमारी बराबर लगेगी, जैसे अभी स्टार्टिंग में हमने देखा ना स्पेसिंग बराबर लगाई जा रही थी, मतलब हमारी स्पेसिंग डाली जाएगी 135 डिग्री के साथ, 135 सेंटर सेंटर, मतलब 135, 135, 135 ऐसे किया जाएगा। फिर उसमें क्या किया जाता है, एक जो मेन बार होता है वो बीम के अंदर से जाता है, ये चीज़ ध्यान देना, एक, एक गलती होती है साइड पे, एक बीम के अंदर से जाता है और जो अल्टरनेट बेंट बार होता है वो हमेशा बीम के ऊपर से जाता है। ये अभी थोड़ी थ्योरी समझने में दिक्कत हो रही होगी, लेकिन जब मैं साइड पे आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा समझ जाओगे, लेकिन आप अभी देखो सिर्फ।
मतलब ये हो गया हमारा बेंटअप बार 135 सेंटर से हमने पूरे में ऐसे प्रोवाइड कर देना है। और जो हमेशा याद रखना, जो मेन बार हम प्रोवाइड करवाते हैं वो मेन बार हमेशा हमारा छोटे स्पैन में होता है और डिस्ट्रीब्यूशन बार हमारा बड़े स्पैन में आता है। ये अगर बाई चांस ड्राइंग पे कभी कभार मेंशन नहीं किया होता है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अभी ये चला गया हमारा मेन बार भी चला गया, अल्टरनेट बेंटअप बार भी चल गया, ये हमारा क्लियर हो गया। अभी बी था हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार, आठ डाया का डेढ़ सौ का सेंटर डिस्ट्रीब्यूशन बार, तो बी कहाँ लिखा है, तो ओ लिखा है, तो बी मतलब मेन बार हमारा ऐसे ऐसे आएगा पूरे स्लैब में, ठीक है। और डिस्ट्रीब्यूशन बार उसने बी यहाँ मेंशन किया है, ये देखो, तो वो हमारा ऐसे ऐसे आएगा। वो कितने हैं, डेढ़ सौ के सेंटर से डिस्ट्रीब्यूशन बार आ गया। ये समझ गए आप। फिर हम आगे बढ़ते हैं, सी कहाँ ढूंढो, सी कहाँ है, सी हमारा है टॉप एक्स्ट्रा, तो इसमें इधर मेंशन किया इसने सी हमारा है दस डाया का दो सौ सत्तर से एक्स्ट्रा टॉप एक्स्ट्रा, तो ये हमारा टॉप एक्स्ट्रा आएगा। और टॉप एक्स्ट्रा हमेशा कहाँ आएगा हमारा, जो हमारा क्रैंक बार होता है उसी के साथ में हमारा आता है। ये देखो ये सी लिखा है, मतलब दो सौ के सेंटर से ऐसे बीम के ऊपर ऐसे ऐसे आता जाएगा, ऐसे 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 ऐसे। ये जब साइड पे प्रोवाइड होगा तब मैं दिखा दूंगा, अभी आप ड्राइंग देखो। तो ये सी प्रोवाइड कर दिया। और इसकी लेंथ कैसे निकालते हैं हम, वो जो मैं एल वाई फाइव या एल वाई फोर जो बोल रहा था, तो इसकी हम लेंथ निकालते हैं, टॉप एक्स्ट्रा की रहेगी L Y four. L Y four क्या हो गया आपका स्पान जितना भी होगा, मतलब स्पान कौन सा, इस बीम के अंदर से इस बीम के अंदर तक, ये स्पान हो गया हमारा, ये स्पान हो गया। इसको डिवाइड कर देना है फोर से, मतलब थ्री थाउजेंड अगर मतलब तीन मीटर का स्पान होता है हमारा, ये तीन मीटर का स्पान होता है, थ्री थाउजेंड डिवाइड बाई फोर जो आएगा आपका पाँच सौ या छः सौ, इस तरफ छः सौ निकलेगा इस बीम के फेस से और इस तरफ छः सौ निकलेगा बीम के फेस से। ये हो गया हमारा टॉप एक्स्ट्रा की थ्योरी एल बाई फोर के हिसाब से, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जो हमारा क्रैंक बार टूटेगा, कितने पे क्रैंक बार टूटेगा। आपने जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी, हम क्रैंक बार क्यों प्रोवाइड करते हैं, वो वीडियो जरूर देखो, काफ़ी अच्छी वीडियो है। होगा पॉसिबल तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ छह सौ प्लस वीडियो है, उसमें सब मिल जाएगा आपको। एल वाई फाइव कैसे होगा, मतलब स्पैन का जो अंदर का एरिया होगा, मतलब ये बीम है हमारा, ए बीम है, ये बीम है, इसके इधर से लेके इधर तक कितना, अगर तीन मीटर होता है, अगर इधर मैं दिखा देता हूँ कितना है, ये हमारा तीन मीटर सात सौ दस बीम, बीम के सेंटर टू सेंटर, तो बीम हमारा है छः सौ का, ये है दो सौ तीस का, तो तीन मीटर सात सौ दस है, तीन मीटर सात सौ दस माइनस तीन सौ और माइनस एक सौ पंद्रह, तो हमारा हो गया, उसको हम डिवाइड कर देंगे किससे, फाइव से। क्लियर आपको ये पता चल गया कि एल वाई फाइव और एल वाई फोर आपको कैसे प्रोवाइड करना है। ये हम हमारा क्या क्या क्लियर हो गया, ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, ये आपने पढ़ लिया कि ये कहाँ आपको प्रोवाइड करना है। और वन वे स्लैब क्या होगी, देखो ये जहाँ अगर हम सिंपल भाषा में समझाऊं, ऐसे तो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें सब बताया था बीम के हिसाब से प्रोवाइड करना है, लेकिन इसमें क्या है, हमारा एक तरफ क्रैंक टूट रहा है ना, ये ऐसे ऐसे क्रैंक टूटेगा सिर्फ, वो हो गई हमारी वन वे स्लैब। अगर यहाँ आप देखो देखो इसमें क्या है, इधर भी क्रैंक टूट रहा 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 है। मतलब ये हमारी Two way slab हो गई और जो लोड डिस्ट्रीब्यूट होगा प्रॉपर इस बीम पे भी जाएगा, इस बीम पे भी जाएगा, इस बीम पे भी जाएगा, इस बीम पे भी जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, अगर हमारा जो लोड होगा ट्रांसफर कहाँ होगा, सिर्फ इस बीम पे और इस बीम पे, ऐसे इसका लोड ट्रांसफर होगा। और उसमें Two way slab में चारों तरफ हमारा लोड जाता है। अगर इसकी हम डिटेल की बात करें, थोड़ा फोकस करने दो, देखने दो मेरे को, ये फोकस कर लिया तो इसमें इन्होंने कहा है एफ आपका मेन बार है। एफ कहाँ गया, एफ ढूंढेंगे हम यहाँ पे, ई एफ। उसने कहा है अल्टरनेट Bentup Bar आठ का डाया, तो ये हमारा आठ का डाया, एक मतलब बीम के नीचे से जाएगा, एक बीम के ऊपर से जाएगा। नीचे हमारा मेन बार ही जाएगा, ऊपर भी मेन बार जाएगा, लेकिन जो ऊपर से जाएगा वो हमारा Bentup Bar होगा, ठीक है। और इस तरफ भी ये हमारा मेन, और हमेशा ध्यान रखना जो हमारी Two way slab होती है उसमें हमेशा आपका मतलब दोनों तरफ हमारा मेन बार ही होता है, लेकिन इसमें One way slab में एक ये हमारा मेन बार जा रहा है, ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन होगा, लेकिन Two way slab में हमेशा हमें जो मेन बार ही लेना होता है। तो इसमें भी इसने क्या कहा है, डी जो आपका मेन बार है, डी क्या कहता है यहाँ पे, डी कहता है दस डाया के एक सौ पच्चीस से अल्टरनेटिव Bentup Bar, तो यहाँ भी वो ऐसे प्रोवाइड करना है। और इसमें जो क्रैंक टूटेगा वो टूटेगा एल बाई फाइव पे, मतलब जो भी स्पैन का होगा छः मीटर छः सौ पचास है डिवाइड बाई फाइव, मतलब ऐसे तो उसने सेंटर टू सेंटर दिया है, लेकिन आप इतना नहीं देखो अभी, मतलब जो भी स्पान अंदर अंदर बीम के अंदर अंदर वाला स्पान होगा उसको डिवाइड कर देना एल बाई फाइव से, तो वो आपका वहाँ से क्रैंक टूट जाएगा। क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, एल बाई फाइव के एरिया में आर्किटेक्ट ने निकाला रहता है कि यहाँ पे जो आपकी शेयर फोर्स वो मैक्सिमम होगी और यहाँ आपका नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट क्रिएट होगा, तो उसको काउंटर करने के लिए यहाँ आपका वो प्रोवाइड किया जाता है। और यहीं इसी एरिया में आपको वो भी करते हैं, मतलब हम टॉप एक्स्ट्रा भी प्रोवाइड करते हैं। तो ऐसी ऐसी डिटेल रहती है पूरी। तो ड्राइंग का तो आपको I hope समझ आ गया होगा कि ड्राइंग का क्या मैं आपको समझा रहा था कि मेन बार कैसे प्रोवाइड करना है, एल बाई फोर क्या, एल बाई फाइव क्या, L by four L by five क्या, ये उस उस हिसाब से प्रोवाइड किया जाता है कि आपका शेयर फोर्स उस एरिया में मैक्सिमम होता है, नेगेटिव बेंडिंग मूवमेंट क्रिएट होती है, उसको काउंटर करने के लिए हम क्या करते हैं, टॉप एक्स्ट्रा या क्रैंक बार प्रोवाइड करते हैं, और हॉगिंग जिसे हम बोलते हैं उसको भी काउंटर करते हैं। तो ये I hope आपको समझ आ गया होगा ड्राइंग का जो भी इशू होगा। तो इसके रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन रहेगा अगर कमेंट करोगे, एक और वीडियो में ज़रूर इस पे ले आऊँगा, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एक स्टूडेंट को, हर एक Civil Engineer को आना ही आना चाहिए। अगर आप कहोगे एक और वीडियो लानी है इस पर तो मैं वीडियो ले आऊँगा, लेकिन जो शाम वाली वीडियो रहेगी वो ज़रूर देखना, प्रैक्टिकली वीडियो रहेगी, उसमें मैं कंप्लीट समझाऊंगा कि कैसे हम बार प्रोवाइड करते हैं, नीचे से ऊपर से एल बाई फोर कैसे टूटेगा, एल बाई फाइव। तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो। Thank you guys.